नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Amrish Khari, आप देख रहे हैं Doctor Khari. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Hygrophila spinosa mother tincture q form के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये दवाई किन रोगों में, किन लक्षणों में पेशेंट्स को दी जाती है, लेने का सही तरीका क्या होता है। जानने के लिए वीडियो पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। ऐसे तो इस दवाई को काफ़ी सारी बीमारियों में यूज़ किया जाता है, काफ़ी सारी बीमारियों में हम इसे पेशेंट्स को देते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर इस दवाई का सेवन अर्टिकेरिया यानी पित्त के उछलने पर किया जाता है, लेप्रोसी में किया जाता है, जो कि एक क्रोनिक स्किन इन्फेक्शन होता है जहां नर्व डैमेज होना शुरू हो जाती है और ये इन्फेक्शन बढ़ता रहता है। इसके अलावा हम इसे अल्सर्स में दे सकते हैं। अल्सर्स बॉडी पर कहीं भी हुए हैं उनको ठीक करने में दवाई बहुत मददगार रहती है। दवाई के और यूजेस की बात करें तो इसे हम बॉडी के और जॉइंट्स के स्वेलिंग में भी दे सकते हैं। पेशेंट को शरीर में कहीं भी सूजन आ गई है या फिर जॉइंट्स में पेशेंट को स्वेलिंग आ गई है, सूजन आ गई है, ये दवाई उसको भी ठीक करती है। रीनल स्टोन यानी किडनी में अगर पेशेंट को पथरी हो गई है उसको भी ठीक करने में मददगार ये दवाई रहती है। इसके और यूजेस की बात करें तो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जैसे पेशेंट को खांसी होना, सांस लेने में तकलीफ होना, इन रोगों में भी ये दवाई असरदार रहती है। पेट दर्द में भी दे सकते हैं। पेट दर्द के अलावा पेशेंट को लूज मोशन की शिकायत हो, बार बार डायरिया हो रहा हो, उसके कारण वीकनेस आ गई है, तो ऐसे केस में दवाई बहुत इफेक्टिव रहती है। पेट दर्द को ठीक करती है, वीकनेस को दूर करती है, लूज मोशन को कंट्रोल करती है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये दवाई कफ में दी जाती है, खांसी होने पर दी जाती है। क्रोनिक कफ में दवाई तब दी जाती है जब पेशेंट को गले में भी दर्द रहता है। इसके अलावा इसे हम बुखार में भी दे सकते हैं। बुखार के साथ साथ स्किन रैशेस देखने को मिलते हैं, बॉडी पर फोड़ी फुंसियाँ होनी शुरू हो गई हैं, तो ऐसे केसेस में दवाई बहुत इफेक्टिव रहती है, बुखार को कंट्रोल करती है, फोड़े फुंसी को ठीक करती है। अर्टिकेरिया के केस में भी ऐसे ही सिम्टम्स देखने को मिलते हैं कि जब पेशेंट को पित्त उछलता है तो शरीर में गर्माहट महसूस होती है और रेडनेस देखने को मिलती है, बार बार खुजली होती है, थोड़ा सा धूप में जाने से, गर्मी में होने से, कुछ भी खा पी लेने से पेशेंट को ये परेशानी बढ़ सकती है। ऐसे केसेस में अर्टिकेरिया की दवाई दी जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको इनमें से कोई भी परेशानी है और आप इस दवाई का सेवन करना चाहते हैं तो एक बार अपने होम्योपैथी डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर ले। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी होम्योपैथी दवाई नहीं लेनी चाहिए। मदर टिंचर फॉर्म में इसकी इमरजेंसी केस में टेन टू फिफ्टीन ड्रॉप्स थोड़े पानी में डालकर दिन में तीन से चार बार यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर से एक बार कंसल्ट ज़रूर कर ले क्रोनिक केस के लिए। इसके लिए आप हमसे भी संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। Thank you.